नमस्का बीसिन न्यूस की हिंदी बुलेटिन मैं मैं एक्षितिजा आप सबी कास स्वागत करती हूँ बढ़ते हैं खबरों की और कोही तैसिल में आतियोरुष्टि से सरकार को तुरंत कोही तैसिल में भारी भारी से हुई नुकसान का आकलन करना चाहिए और साहता प्रदान करनी चाहिए किसानों को हुआ नुक्सान, कुही तैसिल के कई गाव बारिश की चपट में आ गए, बड़ी मात्रा में किसानों के फसले खराब हो गए, नागपुर जिले के उमरेड विधान सभा में बारिश से हुए नुक्सान और नुक्सान की जानकारी मिली है नाकपूर जेले के उम्रेड विधान सबा और कुही तहसिल में भारी बारिश के कारण गौर गरीब के घर और किसानों को आर्थिक नुकसान हुआ है ऐसे आशे के निवेदन तहसिलदार मारफत मुख्यमंतरी को दिये गए निवेदन प्रहर जनशक्ती पार्टी के तहसिल अध्यक्ष भईयाजी लेंडे शेहर प्रमुक मोहन धोटे इन्होंने पत्र द्वारे निवेदन दिया है कुई तहसिल के प्रहर जन शक्ती, पार्टी के पतादिकारी, किसान शेश्राद उत्पचारे, रोशन बानते, राहुल लांजेवार, अजे बानते, इनके साथ अन्य उपस्तित थे अमरावती में संभाजी भीडे के खिलाब कॉंग्रेस आकरमक हो रही है कॉंग्रेस ने संभाजी भीडे की गिरफतारी की मांग की है, कॉंग्रेस का यह आंदोलन अमरावती के राजकमल चौक पर हुआ, मौके पर संभाजी भीडे के खिलाब नारे लगाये गए गांदी जी की तस्वीर को लेकर कॉंग्रेस द्वारा अंदोलन किया गया और इस पूरी घटना पड़ ये शोमती ठाकोर ने तिखी और आकरमक प्रतिकरिया दी, उन्होंने संभाजी भीडे को गिरफतार कर, देश द्रोह का मामला दर्च करने की मांग की है, आगे उन्हो मनोल कुरकरनी वर तो स्वताचा नाव संभाजी बिडे सांगतो, महाराधन तो नाव वापर नेचा हरामकुराला अजिबात अधिकर नाई है, त्या हरामकुरावर देश द्रोहाचा गुना दाखल जाला पाईजे, और माजा ठाम मत आहे कि हा विदर्ब, हा या ठीकानी य जैसा काई सहनो करू शकतात, मोदी जी जातात, परदेशात, नाव टंकी करतात, महातमा गांदी चा, पुतरा वर नतमस्तक होतात, इतना नाटक करतात, निथे या मनोल कुलकरनी सरक्यान नालाइक मान जाला, अभई देतात, या चा निक्षेदाये, और यहांचा वर देश वर शियव व्यक्ति पानी में वह गया था, जिसका शव कल एक पेड में फसी हुए मिला है, जिससे इस्तानी उक्षेतरों में चर्चा का महौल बना है, इन सभी कार्यकरताओं को पुलीस ने हिरासत मिलिया है, करीब 12-15 लोग है जिनने पुलीस ने हिरासत मिलिया है, और ज इस उपायुक्त विक्रम साली के अनुसार संभाजी भीडे के खिलाब धारा 153, 505, 2 के तहत और आयजक के खिलाब धारा 34, 1 के तहत आंतरिक मामला दर्श किया गया है, और आगे की जाज चल रही है वैसे तो अकोला को अकोला महानगर पालिका कहा जाता है, अकोला महानगर पालिका का एक नारा बड़े ही जोर शोर से चल रहा है स्वच्छा अकोला सुंदर अकोला का नजरा अकोला के रेल्वे स्टेशन से लेकर अशोक वाटी का चौक तर जरूर नजर आता है पर अकोला रेल्वे स्टेशन की पिछले इलाका अकोट फैल एक बड़ी खनी आबादी वाला इलाका है अकोट फैल के इलाके स्वच्छा अकोला सुंदर अकोला को ठेंगा बताते हुए नजर आते हैं इस परिसर का एक इलाका रफिक नगर, रहमत नगर और भारत नगर जहाँ पर लोग बड़ी बधाली में जिन्दगी गुजार रहे हैं लोगों को अपने घरों के सामने जाने के लिए रस्ता तक नहीं हैं, पानी के अंदर फटर डाल कर लोग अपना रास्ता बनाते हुए नजर आते हैं, गलियों में हर तरफ पानी नजर आता है, रास्ता नजर नहीं आता इन बीसे न्यूस के जरीए लोगों ने अपनी बातों को हमारे सामने रखा और लोगों ने सरकार से उम्मिद की है कि उनकी तकलिफों को दूर किया जाएगा इन बीसे न्यूस के लिए अकुला से अजगर खान टमाटर का इस्तमाल करते समय बरते साउधाने पिछले कई दिनों से टमाटर के दाम अचानक बढ़ गए है लेकिन अब समय आ गया है नागरिकों को और गुरुहिनियों को टमाटर का इस्तमाल करते हुए साउधानी बरतने महंगाई वाले टमाटरों में कई तरह के जिवजन्तु ने प्रवीश कर लिया है। हाला कि टमाटर की केमत में काफी रुद्धी हो गई है लेकिन टमाटर में बारिक सफेद रंकी इलिया नियमित दिखाई दे रही है। है वाट क्रमांग पाश के नागरिकों ने ग्राम पंचायज सदस्य से इस बारे में तक्रार की है लेकिन अभी तक समाधान नहीं हुआ है। परिसर के नागरिकों ने उत्पन्न समस्याओ के रहते निरंतर ग्राम पंचायज सदस्य को तक्रार की लेकिन समाधान नहीं हुआ है। बढ़ती गंदगी से बीमारियों का प्रकुप बढ़ने लगा है।